दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे 10 february 2024 आज के लव rashifal के बारे में। आज आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपके रिलेशनशिप की स्थिति कैसी रहेगी, आइए जानते हैं। दोस्तों आज का लव rashifal शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव rashifal चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है, उसी के अनुसार इस लव rashifal को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों आज चंद्रमा मकर राशि के सुबह 10 बजे तक रहेंगे, तत्पश्चात कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। धनिष्ठा नक्षत्र रहेगा रात के आठ बजकर तीस मिनट तक, तत्पश्चात परिवर्तन कर जाएंगे शतभिषा में। आज के चंद्रमा आपके लिए किस प्रकार का गोचर रखने वाले हैं, किस प्रकार का परिवर्तन रखने वाले हैं, आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ को कैसा बताते हैं, आइए जानते हैं। दोस्तों लव rashifal शुरू करें उससे पूर्व जानेंगे आज का खास उपाय। आज टेडी डे स्पेशल में आपको एक बेस्ट उपाय बताते हैं और ये उपाय बहुत लोगों को लाभ पहुंचाया है। खास करके अगर आप किसी को इम्प्रेस करना चाहते हैं या पार्टनर को, अपने एक्स पार्टनर को मनाना चाहते हैं या फिर किसी भी प्रकार से अपनी लव लाइफ को बेहतर बनाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप अपने पार्टनर को जो आज के दिन टेडी दे रहे हैं वह टेडी आपके प्यार की याद भी बन जाए और उस टेडी से इतना ज़्यादा अटैचमेंट फील करने लगे आपका पार्टनर कि आपको कभी भी छोड़ने की सोचे ना। तो ऐसा आप कर सकते हैं एक छोटा सा नुस्खा, छोटा सा उपाय करके। पीली सरसों और थोड़ा सा आपको जो सिंदूर हनुमान जी को चढ़ाते हैं वो सिंदूर लेना है। पीली सरसों थोड़ी सी, एक चुटकी पीली सरसों और एक चुटकी वो सिंदूर लेकर के आपको भोजपत्र में बांधना है और भोजपत्र में बांध करके आप उस टेडी को जिसे आप दे रहे हैं अपने पार्टनर को, या फिर आपके पास में कोई है वो, या फिर खरीद के, तो आप पहले ले आइए। उसके बाद में उसके सर पे आप 5 मिनट तक इस जो भोजपत्र में आपको पीली सरसों और जो सिंदूर बांधा है उसके सर पर रख करके आपको मन में अपनी कामना या अपनी फीलिंग्स उस ऐसा आपको प्रतीत होना चाहिए, ऐसा आपका ध्यान होना चाहिए कि आपकी फीलिंग्स उस टेडी में जा रही हैं। आप इतना ज़्यादा ये देखेंगे कि इसे देने के बाद में फिर आप दे आइए, अपने पार्टनर को ये गिफ्ट कर दीजिए और फिर देखेंगे, या फिर आपका क्रश है या जो भी व्यक्ति आप जिसे भी टेडी बेयर देना चाहते हैं उनको आपका ये टेडी बहुत पसंद आने वाला है। और आप इस समझें और देखें कि आगे चल के कैसे आपकी लाइफ में यही गिफ्ट आपके प्यार को आपके लिए इतना इमोशनल कर देगा कि आप सोच भी नहीं सकते। तो आप ये ज़रूर करें आज का एक खास उपाय।
और वो जो सामग्री फिर जो बचेगी उसको आप नदी में प्रवाहित कर दें, मतलब जो भोजपत्र का टुकड़ा जो सामग्री बंधी है वो नदी में प्रवाहित कर दें। उसी दिन करें, मतलब कल ही करें। ये ज़रूर कीजिएगा, इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। अगर आप दे ही रहे हैं तो, ऐसा नहीं है कि आप कभी देते ही नहीं हैं या इस तरीके के हैं ही नहीं और आप देने लगें तो हो सकता है आपके पार्टनर या किसी व्यक्ति को अजीब लगे। तो इसलिए उन लोगों के लिए है जो कोई गिफ्ट कर ही रहा है, उनके लिए बहुत लाभकारी हो सकता है उपाय। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आज का लव राशिफल। सबसे पहले बात करेंगे राशियों के क्रम में सबसे पहली राशि मेष राशि के बारे में। मेष राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज का दिन आपके लिए बेहद खास है। आज आपका 10 बजे के बाद में बहुत ही अच्छा व्यक्ति आपको मिलने वाला है या फिर कोई व्यक्ति आपसे इम्प्रेस हो सकता है। आप अगर किसी को प्रपोज करना चाहते हैं, खास करके अपने ऑफिस में ही, तो बहुत ही ज़्यादा जल्दी वो आपको एक्सेप्ट कर लेगा। अगर कर रखा था तो आज हो सकता है कि वो आपको ऐसी इंट्यूशन, ऐसी कुछ बातें बोल दे, कुछ ऐसा साइन कर दे कि कुछ ना कुछ आपको लगने लगे कि उसके दिल में चलने लगा है आपके लिए। लव लाइफ में बहुत ही प्यारी स्थितियां रहेंगी। हालांकि आपका अकड़ ईगो बढ़ जाएगा, मंगल की वजह से भी ऐसा हो रहा है, लेकिन इसमें आपको अपना अकड़ ईगो कम करके रखना है, क्योंकि सामने वाला आपसे भी ज़्यादा अकड़ में होगा, यानी कि आपका पार्टनर। तो लव लाइफ बहुत बेहतर है, बहुत स्थितियां बेहतरीन बन रही हैं, लेकिन अकड़ को थोड़ा काबू में रखिए। नो कॉन्टैक्ट में स्थिति सामान्य रहेगी और मैरिड लाइफ बहुत अच्छी है। मैरिड लाइफ में पार्टनर से बहुत प्यार मिलेगा। अगर पार्टनर आपको इग्नोर कर रहा था तो अब इग्नोर नहीं करेगा। और सबसे खूबसूरत स्थितियां यही हैं आपके लिए कि आज का दिन स्पेशल बना देगा आपका पार्टनर। जो उपाय आज आपको बताया वो मैरिड लाइफ में भी अपनी वाइफ को आप दे सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा आपके लिए वो इमोशनल हो जाएगी, लॉयल हो जाएगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में दिन सामान्य रहेगा, लेकिन शाम के वक्त में हो सकता है पार्टनर आपके बहुत ज़्यादा इमोशंस, अपनी फीलिंग्स, कुछ ऐसी बातें व्यक्त करें जो आपको सुन के बहुत अच्छा लगे। ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं वृषभ राशि वालों की। वृषभ राशि वालों सिंगल हैं तो आज के दिन हो सकता है कोई व्यक्ति आपको मिले कहीं ऑनलाइन या बहुत ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस वाला व्यक्ति, और वो आपके साथ फ्लर्ट करने लगे। फ्लर्ट भी, और हो सकता है कुछ ही दिन पहले मिला हो और वो आज बहुत बड़ी-बड़ी बातें करने लगे, आपको प्रपोज कर दे। मतलब उसका फ्लर्ट बहुत ज़्यादा फेक होगा और जितनी भी बातें उसकी होंगी वो बहुत ज़्यादा झूठी होंगी और बेबुनियाद होंगी। तो आप ऐसे व्यक्ति के झांसे में ना आए, प्रैक्टिकल होकर के सोचेंगे तो बेहतर रहेगा। इमोशनल होने का बिल्कुल मत सोचिएगा। लव लाइफ में पार्टनर से आपको बहुत प्यार मिलेगा, लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी और हो सकता है कि सुबह सुबह के वक्त में और ज़्यादा बेहतरीन कोई गिफ्ट आपके पार्टनर आपको दें। अगर आप एक दूसरे के साथ में हैं तो आज का दिन बहुत ही रोमांटिक होने वाला है। नो कॉन्टैक्ट में स्थिति वैसे तो बहुत ज़्यादा अच्छी बन रही है, लेकिन हो सकता है कि आपके पार्टनर, एक्स पार्टनर आपको कांटेक्ट करें और आप ईगो के मारे उन्हें भगा दें। मैरिड लाइफ में थर्ड पार्टी प्रॉब्लम खत्म होगी, ससुराल पक्ष से संबंध अच्छे होंगे और हो सकता है कि आज के दिन शाम को आप अगर कोई उम्मीद कर रहे हैं पार्टनर से तो वो उम्मीद पूरी ना कर पाएँ, ऐसा हो सकता है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में दिन सामान्य रहेगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों सिंगल हैं तो दिन सामान्य है। लव लाइफ में झगड़ा विवाद होगा और हो सकता है कि सुबह सुबह लड़ाई हो जाए, लेकिन दोपहर के बाद चीज़ें ठीक होंगी तो दिन फिर ठीक हो जाएगा। नो कॉन्टैक्ट में स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ बहुत अच्छी है। हालांकि मैरिड लाइफ में कुछ आपके पार्टनर आप पर भरोसा कम कर रहे हैं, इस चीज़ का भी आपको लगेगा कि वो शक ज़्यादा कर रहे हैं, तो इससे बचिएगा। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपके पार्टनर पहले तो बहुत बड़ी बड़ी बातें करेंगे और आपने उनकी एक बात ना मानी, अगर कोई एक बात के लिए ना कर दिया तो उनकी अभद्रता भी देखेंगे, मुंहफट स्वभाव भी देखेंगे और बहुत ज़्यादा बदतमीजियाँ भी बर्दाश्त करनी पड़ेंगी। ये स्थिति है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वालों सिंगल हैं तो दिन सामान्य है। लव लाइफ में ब्रेकअप हो जाएगा। नो कॉन्टैक्ट में दिन बहुत ख़राब जाएगा। नो कॉन्टैक्ट में हो सकता है कि आपके लिए आपके पार्टनर आपको इरिटेट करें, आपको टॉर्चर करें। मैरिड लाइफ में भी कुछ ऐसी स्थितियां रहेंगी जिसमें आपके पार्टनर आपसे इरिटेट हों या आपको टॉर्चर करें। ऐसी स्थिति बन सकती है कि आज के दिन आप लोग धमकी देने लगें एक दूसरे को और ब्रेकअप की बात यानी कि डिवोर्स की बात करने लगें। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम की वजह से आज बहुत दिन भर मूड ख़राब रहेगा और खर्चे अगर आपने अपने पार्टनर के लिए बहुत किए हैं तो आज बहुत अफसोस होगा। ये स्थिति है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों अगर आप सिंगल हैं तो दिन सामान्य है। लव लाइफ में आज का दिन बहुत अच्छा है, पार्टनर आपको प्यार देगा, काफ़ी रोमांटिक स्थितियां रहने वाली हैं। हो सकता है कि थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम आप दोनों के बीच में चल रही हो या पास्ट के कोई झगड़े आप एक दूसरे के साथ में कर रहे हो या पास्ट की बात को लेकर के, तो वो झगड़े समाप्त हो जाएंगे। नो कॉन्टैक्ट में आपके एक्स पार्टनर आपकी लाइफ में वापस आ सकते हैं और मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर आपको बहुत सारी शॉपिंग करवा सकते हैं। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में दिन सामान्य रहेगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों सिंगल हैं तो स्थिति सामान्य है। लव लाइफ में आपका ब्रेकअप हो सकता है। नो कॉन्टैक्ट की स्थिति बहुत ख़राब है। आपको कितना भी मैसेज करें उन्हें, कितना भी उन्हें याद करें, कितना भी उनकी केयर करें, उनकी उनको आपकी कदर नहीं होगी और इस चीज़ का अफसोस आपको होगा कि आपने किस व्यक्ति के लिए इतना कुछ किया है। मैरिड लाइफ बहुत ज़्यादा ख़राब है और किसी थर्ड पार्टी की वजह से आपके पार्टनर, आपके हस्बैंड आपको टाइम नहीं दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा रूड बिहेव कर रहे हैं, ऐसा आपको पता चलेगा कि उनका ऑफिस में ही कोई अफेयर इत्यादि है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में दिन सामान्य है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं तुला राशि वालों की।
तुला राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो दिन आज आपका बहुत ज़्यादा खास बनने वाला है। आज आपको कोई अच्छा व्यक्ति मिल सकता है या कोई इमोशनल पहले से है तो अत्यधिक इमोशनल हो जाए या फिर आपको इम्प्रेस करने लगे या आपको कोई गिफ्ट दे। आज के दिन लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। लव लाइफ में पार्टनर बहुत ही रोमांटिक व्यवहार करेंगे। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की स्थिति सामान्य है, लेकिन मैरिड लाइफ में आपकी उम्मीदें पार्टनर से ज़्यादा हो गई हैं, इसलिए उम्मीदें टूटेंगी और झगड़े वाद विवाद होंगे, कलेश की स्थिति भी बनेगी। हो सकता है शाम के वक्त में कुछ चीज़ें ठीक हो जाएँ। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बुरा रहने वाला है। हो सकता है यहाँ पे कि कोई फेक व्यक्ति, मतलब जो दूर से आपको अभी तक मिला भी नहीं, जानता भी नहीं, वो व्यक्ति आपको कांटेक्ट करे, मैसेज करे और या फिर इम्प्रेस करने की कोशिश करे। हो सकता है कि आपको किसी से थोड़ा बहुत अटैचमेंट भी फील होने लगा हो और वो व्यक्ति बहुत ज़्यादा झूठी बातें करे। तो आज बहुत प्रैक्टिकल होकर सोचना, नहीं तो आप किसी गलत व्यक्ति के प्यार में पागल हो सकते हैं। लव लाइफ में आज के दिन पार्टनर आपको कोई टेडी गिफ्ट कर सकता है। पार्टनर बहुत ज़्यादा प्यार देगा, बहुत ही केयर करेगा। हालांकि यहाँ पर स्थितियाँ अगर बहुत सीरियस चल रही हैं, मतलब जहाँ मैरिज को लेकर के बातें हो रही हैं, बहुत सीरियस फ्यूचर के बारे में बातें हो रही हैं, वहाँ थोड़ी दिक्कत हो सकती है। नो कॉन्टैक्ट में स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर अचानक से आज कुछ ऐसी बात कर देंगे आपको जलाने के लिए, कोई कोई फिल्म स्टार या कुछ कुछ ऐसा कर देंगे जिससे कि कहीं ना कहीं किसी दूसरे व्यक्ति, कोई थर्ड पर्सन को लेकर के ये मेरा क्रश है या मुझे अच्छा लगता है, जो आपको जलाने के लिए हुआ, लेकिन कलेश बहुत हो जाएगा इस चीज़ की। छोटी छोटी मजाक के चक्कर में बहुत ज़्यादा आपका दिन रात ख़राब हो जाएगा। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में दिन सामान्य है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं धनु राशि वालों की। धनु राशि वालों सिंगल हैं तो स्थिति बहुत ज़्यादा खास बन रही है। आज के दिन आपका कोई दोस्त बन सकता है। लव लाइफ में किसी के लिए आपके अंदर कोई फीलिंग बची है आपके एक्स पार्टनर के लिए या कोई व्यक्ति के लिए, उससे आपके पार्टनर को दिक्कत हो रही है और उससे झगड़े भी होंगे। नो कॉन्टैक्ट में स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ में थर्ड पार्टी की वजह से कलेश की स्थिति बन सकती है और हो सकता है ससुराल पक्ष से संबंध खराब हो जाएं। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में दिन सामान्य रहेगा। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों सिंगल हैं तो स्थिति आज के दिन बहुत ही खास बन रही है। आज के दिन आपको कोई अच्छा व्यक्ति मिल सकता है जिससे बातचीत करके आपको अटैचमेंट फील होने लगे। लव लाइफ में आज के दिन अपनी वाणी में बहुत ज़्यादा अभद्रता देखेंगे आप और वाणी बहुत कर्कश हो जाएगी। मुंहफट स्वभाव, ईगो की वजह से, ईगो हर्ट होने की वजह से बहुत झगड़े होंगे आप दोनों में। आप बहुत पॉजिटिव भी होंगे, बहुत शक भी करेंगे, इससे भी स्थितियां खराब होंगी। नो कॉन्टैक्ट में स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर आप पर बहुत ज़्यादा चीखम चिल्ली कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा स्थिति खराब रहेगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में कलेश की स्थिति बन सकती है और आज के दिन आपको ऐसा लगेगा कि ऐसा रिश्ता ख़त्म कर दिया जाए, ये स्थिति है।
दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों सिंगल हैं तो दिन सामान्य है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर और मैरिड लाइफ की स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी रहेगी और ख़ास करके नो कॉन्टैक्ट में है तो आप ये देखेंगे कि आपके पार्टनर आपकी लाइफ में वापस आना चाहते हैं। लव लाइफ तो बहुत ही खूबसूरत बनने वाली है आज के दिन, लेकिन चाहे आप एक्स्ट्रा मैरिटल में, मैरिड लाइफ में या फिर नो कॉन्टैक्ट में या लव लाइफ में कहीं भी हों, वहाँ पर किसी भी तरीके से बहस करने से बचिएगा। वैसे दिन बहुत अच्छा है, ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो स्थिति सामान्य रहेगी। लव लाइफ में पार्टनर कोई बड़ा गिफ्ट दे सकता है, आपको इम्प्रेस कर सकता है। हो सकता है कि नो कॉन्टैक्ट में स्थिति बहुत अच्छी बन जाए अचानक से, और मैरिड लाइफ की स्थिति आज के दिन थोड़ा सा ख़राब रह सकती है। पार्टनर धमकी दे, पार्टनर ईगो दिखाए और बहुत सारे झगड़े भी आप दोनों के बीच में हो सकते हैं। सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि मुंहफट स्वभाव की वजह से भी आप भी कुछ ना कुछ ऐसे बोल देंगे जिससे दिक्कत हो जाएगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपके पार्टनर आपके लिए बहुत इमोशनल नज़र आएंगे, ये स्थिति है। दोस्तों, यह था आज का लव राशिफल। अगर आपको आज का लव राशिफल पसंद आए, इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।